दोस्तों, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनका राशन कार्ड पहले से तो बना हुआ है और आप देखते होंगे उनके राशन कार्ड में किसी भी सदस्य का नाम गलत हो चुका है। उनके राशन कार्ड में कई सारी जानकारी गलत दी गई है। उनका नाम गलत हो सकता है, पिता का नाम गलत हो सकता है, डेट ऑफ बर्थ गलत हो सकता है, एड्रेस गलत हो सकता है। राशन कार्ड में मान लीजिए कुछ भी गलत है तो उसको ऑनलाइन घर बैठे आप कैसे सुधार सकते हैं, मैं उसका लाइव प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं। जो प्रोसेस मैं आप लोगों को बताने वाला हूं वो process all over India, Bharat का आप किसी भी राज्य से आते हैं तो इसके लिए चलते हैं हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर और बताते हैं पूरी जानकारी। सबसे पहले आपको मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है और इस पर सर्च करना मेरा राशन। जैसे आप सर्च करते हैं तो इस प्रकार से जो है Mera ration two point zero open होके आ जाता है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा बनाया गया एप्लीकेशन है। इसमें आपको कोई फ्रॉड होने की चांस नहीं है। इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। डाउनलोड होने के बाद इस प्रकार से दिखेगा और आपको ओपन का ऑप्शन मिलेगा, ओपन पे क्लिक करना है। तो थोड़ा सा समय लेगा ओपन होने में, तो इस प्रकार से जो है ओपन हो जाएगा। लैंग्वेज सेलेक्ट करना है कि किस लैंग्वेज में आप इसमें काम कर सकते हैं, तो हम इंग्लिश ही सेलेक्ट रहने देंगे और हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। फिर से गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलता है, बेनिफिशरी यूज़र और डिपार्टमेंट यूज़र। तो आपको बेनिफिशरी यूज़र पे टिक रहने देना है और यहाँ आधार नंबर इंटर करना है। आप जिस भी सदस्य का राशन कार्ड में नाम सुधारना चाहते हैं उसका आप राशन कार्ड में नाम सुधार सकते हैं। और इस पर लॉगिन होने के लिए राशन कार्ड में जितने भी सदस्य का नाम है उनमें से किसी एक का आधार नंबर डालना है और आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ इंटर करना है और लॉगिन हो जाएगा। तो हम पहले आधार नंबर डाल लेते हैं, फिर आगे आपको बताते हैं। तो आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी भेजा जाएगा, उस ओ टी पी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो हम ओ टी पी डाल देते हैं, तो O T P verify successful हो गया है। और यहाँ जो है अब आपको एक लॉगिन पिन यानी कि एम पिन क्रिएट करने के लिए बता रहा है, तो आप यहाँ एक एम पिन क्रिएट कर ले। इससे होगा ये कि जब भी आप इस एप्लीकेशन को दोबारा लॉगिन करेंगे तो आप एम पिन टाइप करेंगे और आपका जो है लॉगिन हो जाएगा। तो हम क्रिएट now पे क्लिक करेंगे। यहाँ जो है आपको कोई भी फोर डिजिट का एम पिन डाल देना है, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर से उसे वेरीफाई करना है और क्रिएट एम पिन पे क्लिक करना है। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि your M PIN code has been saved. इसके बाद यहाँ ओके करना है, कुछ परमिशन मांगेगा उसे अलाउ कर देना है। इसके बाद यहाँ स्किप करना है। तो इस प्रकार से जो है आपका राशन कार्ड ओपन होके आ जाता है। यहीं से आप अपना राशन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड का जो चिन्ह है इसी से। तो अभी जो है हम इसमें किसी का नाम अपडेट करेंगे। इसके बाद यहाँ हम मैनेज फैमिली डिटेल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद इस राशन कार्ड में तीन सदस्य का नाम है, इसमें से आप जिसका भी नाम में गलत है या डेट ऑफ बर्थ गलत है तो आप उसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये ग्रीन का जो टिक दिख रहा है इसी पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद अपडेट फैमिली मेंबर इस पे एस करना है और यहाँ जो है आपको नाम टाइप करना है जो आपका आधार कार्ड में नाम हो। नीचे फिर से आपको नाम टाइप करना है। यहाँ आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद नीचे आना है, यहाँ मदर्स नेम इंटर करना है। फिर से यहाँ मदर्स नेम इंटर करना है। यहाँ पे फादर्स नेम डालना है। फिर से यहाँ फादर्स नेम डालना है। मैरिड स्टेटस सेलेक्ट करना है, नेशनलिटी, इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे ईमेल आईडी। इतना सब डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यदि आपके पास वोटर आईडी कार्ड है तो यहाँ आपको इपिक नंबर को डाल देना है। मेरे पास है तो हम डाल देते हैं, यदि आपके पास नहीं है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे यदि आपके पास नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप डालेंगे, नहीं तो इसे छोड़ देंगे। और नीचे आपको जो है आधार कार्ड नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ आपको ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है, बहुत सारा है, इसमें से आप जो भी हैं वो आपको दे देना है। और नीचे आपको जो है सालाना इनकम बता देना है, यानी कि साठ हज़ार से कम ही बताना है। और इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे कास्ट कैटेगरी सेलेक्ट करना है। आप जो भी हैं, अदर्स हैं, जनरल है, other backward classes, S T S C, जो भी है आप अपने अनुसार इसे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ जो है आपसे पूछ रहा है कि राशन कार्ड में जो हेड फैमिली मेम्बर है उनसे आपका रिश्ता क्या है, तो हम यहाँ सन सेलेक्ट कर दिए। और यहाँ जो है आपको अब कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा, तो मेरे पास है तो हम अपलोड कर देते हैं। यहाँ ब्राउज फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ गैलरी सेलेक्ट करेंगे। कुछ परमिशन मांगेगा, इसे अलाउ करेंगे। इसके बाद यहाँ से हम इस फाइल को ले लेंगे। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि यहाँ जो हमारा फाइल अपलोड हो गया। और इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ जो है अब आपको बैंक डिटेल डाल देना है, यानी कि अकाउंट नंबर, बैंक का नाम सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको I F S C code डालना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक करना है। यदि आप हैंडीकैप्ड हैं तो इस पर आप एस करेंगे और नहीं तो इसे आप छोड़ देंगे। इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक करना है। फिर से यहाँ आपको जो है नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक करना है। तो एड्रेस प्रूफ में जो है यहाँ आप पहले देख ले कि आप कौन सा डॉक्यूमेंट्स इसमें देना चाहते हैं। Driving licence, passport, voter I D card, rent, water bills, आधार कार्ड, जो भी आप इसमें देना चाहते हैं इसमें दे सकते हैं। आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ जो है आपको इनक्लोज डॉक्यूमेंट नंबर में आप यहाँ अपना आधार कार्ड नंबर डाल देंगे। और नीचे जो है डॉक्यूमेंट इशू डेट, जब आप आधार कार्ड डाउनलोड करेंगे उस पर जो है एक इशू डेट दिखाई देता है, उस इशू डेट को यहाँ पे डाल देना है। तो आधार कार्ड में जो है आपको डॉक्यूमेंट इशू डेट मिल जाएगा, उसे उसे देखकर आधार कार्ड अपलोड करने के लिए आपको ब्राउज फाइल पे क्लिक करना है और यहाँ गैलरी लेना है और यहाँ से जो है आप अपना आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। तो नीचे जो है आपका आधार कार्ड सेलेक्ट हो जाता है। दो नंबर में आपको ऑप्शन मिलता है other mandatory document. Second number में भी हम आधार कार्ड ही अपलोड कर देंगे। यहाँ आधार नंबर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे इशू डेट डाल देना है। आप जब आप आधार कार्ड डाउनलोड करेंगे वहाँ जो आपको इशू डेट और डाउनलोड डेट दोनों दिख जाता है। फिर से यहाँ जो है आपको आधार कार्ड अपलोड कर देना है और थर्ड नंबर में भी जो आपको आधार कार्ड अपलोड करना है, इशू डेट यहाँ डाल देना है और यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर देना है। और इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले विकल्प पे क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है आपका एक फॉर्म ओपन होके आ जाता है और इसका टर्म एंड कंडीशन पे टिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी गया है, उस ओ टी पी को यहाँ इंटर करना है। तो O T P verify successful हो गया है, इसको ओके करना है और यहाँ से जो है आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है। तो सबमिट होने के बाद आपका डिटेल विभाग के पास चला जाता है। इसके बाद विभाग आपका डिटेल को मिलाता है। जो भी सुधार करने का प्रक्रिया के लिए आपने ऑनलाइन किया है, इसके बाद सुधार कर दी जाती है। इस पे जो है कोई अभी सटीक डेट नहीं हुआ कि आठ दिन लगेगा या दस दिन लगेगा या पंद्रह दिन लगेगा या महीना दिन लगेगा। बहुत सारे स्टेट में दो से तीन दिन में भी हो जाता है, कहीं आठ दिन भी लगता है और कहीं पे महीनों दिन का भी समय लग जाता है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ से जो है आपको अपना अब ट्रैक my राशन पे भी क्लिक करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, लेकिन अभी जो है अवेलेबल सुन दिखा रहा है। और यदि आपको इसमें माई ग्रीवेंस पे क्लिक करना है, यहाँ से आप अपना कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं। इस प्रकार से आप इस एप्लीकेशन का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अभी आपने देखा, मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया कि कैसे आप राशन कार्ड में किसी भी फैमिली मेम्बर का नाम को सुधार सकते हैं, कुछ भी गलत है तो। आशा और उम्मीद करता हूँ आपने पूरी जानकारी समझा होगा। तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कहीं भी कोई डाउट या कन्फ्यूजन है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में और नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।